जय श्री कृष्ण दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको एग्ज़ाम में या परीक्षा, किसी की भी परीक्षा हो, चाहे आप जॉब की तैयारी कर रहे हैं, अपना करियर बनाने के लिए किसी मतलब कोर्स कर रहे हैं, या फिर जो विद्यार्थी हैं पढ़ाई में जिनका मन नहीं लगता, या जो अभिभावकों का कहना होता है कि हमारे जो बच्चे मेहनत तो करते हैं लेकिन उसके मुताबिक उन्हें सफलता नहीं मिलती। कई बारी दोस्तों ऐसा होता है कि हमारे बच्चे मेहनत करते हैं और मतलब तैयारी खूब करते हैं, रात दिन मेहनत कर रहे होते हैं, मतलब जॉब के लिए, सरकारी मतलब जो गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी कर रहे होते हैं, लेकिन उनको एग्ज़ाम में मतलब या तो उनको अच्छे मार्क्स नहीं मिल पाते या फिर वो कुछ भूल जाते हैं, जिनको कहते हैं ना याददाश्त कमज़ोर हो जाती है, या मेहनत करिए लेकिन थोड़ा समय बाद वो या होपलेस हो जाते हैं, भूल जाते हैं, ऐसी दिक्कत होती है। तो दोस्तों आज मैं उन्हीं के लिए एग्ज़ाम में टॉप करने के लिए, चाहे आप अपने करियर बनाने के लिए परीक्षा में, ये कह लीजिए कि विद्या से संबंधित कोई भी आप तैयारी कर रहे हैं, जॉब की, गवर्नमेंट जॉब की, या मतलब कोई भी आप कोर्स कर रहे हैं, आप चाहते हैं कि आप जब भी एग्ज़ाम दें तो उसमें आपको हंड्रेड परसेंट जो आपने मेहनत करी है उसमें आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिले। कई बारी दोस्तों ऐसा होता है कि मेहनत नहीं हो पाती। देखिए बिना मेहनत के कोई लाभ नहीं मिलता। मतलब आप सोचें कि सिर्फ आप मंत्रों का जाप कर लें या कोई उपाय कर लें तो उससे आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों इनका लाभ तभी मिलता है जब आप मेहनत करते हैं। जहां आपकी किस्मत धोखा दे जाती है या भाग्य साथ नहीं देता, तो उसके लिए आज मैं आपको बहुत ही सरल, बहुत ही अचूक मंत्र भी बता रही हूँ कि आपको किन मंत्रों का मतलब उच्चारण करते रहना चाहिए या किस प्रकार आप जब कोई तैयारी कर रहे हैं किसी एग्ज़ाम की, जब भी आप मतलब एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपको क्या कर के निकलना चाहिए जिससे कि आपको उसमें हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिले। दोस्तों उससे पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी के बटन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों इससे पहले भी जो छोटे बच्चे हैं, जो चिड़चिड़े होते हैं या जिनका पढ़ाई में बिल्कुल भी मन नहीं लगता, तो उसके लिए भी मैंने वीडियो डाली थी, आपने बहुत पसंद करी। अगर आपने अभी तक नहीं देखे, अगर देखना चाहें तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। दोस्तों विद्या की देवी सरस्वती हैं और हमारे ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जो पंचमेश होते हैं यानी बुध और बृहस्पति जो ग्रह होते हैं वो विद्या के देवता होते हैं, वो विद्या के दाता होते हैं, तो आपको इन्हें अवश्य प्रसन्न करना चाहिए।
दोस्तों देखिए, विद्या की देवी सरस्वती हैं, तो उनके जो छोटे से दो मंत्र हैं, अगर आप इनका नित्य प्रति जाप कर लेते हैं या फिर अगर आपके बच्चे नहीं करते, अगर अभिभावक भी इनका जाप करके श्रद्धा भाव से जाप कर लेते हैं तो निश्चित ही उनको लाभ मिलेगा, फायदा अवश्य ही मिलेगा। और दोस्तों अगर आप ये उपाय मतलब ये मंत्र का जाप कर रहे हैं तो आप शहद, देखिए शहद का भोग अवश्य ही लगाइए। अगर आप देखिए सरस्वती माता का पूजन नित्य प्रति नहीं कर सकते तो गुरुवार के दिन और रविवार के दिन यानी थर्सडे और संडे को अवश्य सरस्वती माता को तिलक, हल्दी का तिलक, चंदन पीला, पीले चंदन कोई सा भी, चाहे आप हल्दी ले ले या चंदन ले ले, मतलब पीला तिलक लगाना चाहिए सरस्वती माता को और उसके बाद अपने माथे पर अवश्य लगाना चाहिए। ये मैंने पहले भी वीडियो में बताया, तो आप उसमें देख सकते हैं। आज मैं आपको मंत्र बता रही हूँ। देखिए सरस्वती माता का बहुत ही अचूक मंत्र। दोस्तों सरस्वती माता के आपको मैं दो सरल मंत्र बता रही हूँ, अगर आप इनका नित्य प्रति उच्चारण कर लेते हैं तो निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा, क्योंकि विद्या की देवी माँ सरस्वती हैं और इनका अगर मंत्रों का उच्चारण आप डेली कर लेते हैं एक माला, तो आपको हंड्रेड परसेंट आप जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं, चाहे मतलब एग्ज़ाम की कोई भी तैयारी कर रहे हो, चाहे करियर बनाने के लिए कर रहे हो, चाहे आप मतलब स्टडी करते हो, तब भी अगर आप ये उच्चारण करते हैं, देखिए मेहनत तो करनी है, मेहनत के साथ अगर इसका अगर आप जाप करते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। देखिए एक मंत्र है, ओम एम सरस्वते नमः, ओम एम सरस्वते नमः। और एक छोटा सा मंत्र और है, ओम एम नमः, ओम एम नमः। दोस्तों और आप सरस्वती माता को जब आप ये उच्चारण कर रहे हैं और जब भी आप मतलब थोड़ा सा देखिए मैंने पहले भी बताया हुआ है कि तुलसी के ढाई पत्ते शहद के साथ अगर आप मतलब डेली खा लेते हैं तो निश्चित ही आपकी जो याददाश्त है बहुत तेज होती है, आपकी स्मरण शक्ति बढ़ती है। ये अवश्य करें। एक और दोस्तों, जो भगवान शंकर है सभी विद्याओं के स्वामी माने जाते हैं, तो जो भी विद्या से संबंधित अगर मतलब चाहते हैं कि हमें विद्या प्राप्त हो या एग्ज़ाम में मतलब टॉप करना चाहते हैं तो उन्हें अवश्य भगवान शंकर की पूजा अवश्य करनी चाहिए, उनके मंत्र का उच्चारण अवश्य ही करना चाहिए। बहुत ही सरल है, बहुत ही आसान है। आप इन तीनों मंत्रों में से किसी भी मंत्र का उच्चारण अवश्य ही करें। देखना आपको हंड्रेड परसेंट आप किसी की भी तैयारी कर रहे हो, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, आपको उसमें हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। मतलब जो आपने मेहनत करी है ना, उसका फल आपको निश्चित ही मिलेगा। दोस्तों मंत्र है ओम ईशानाय नमः, ओम ईशानाय नमः। ये बहुत ही सरल मंत्र है दोस्तों, और भगवान शंकर बहुत ही भोले हैं और बहुत ही शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। तो आप चाहते हैं कि हमें मतलब एग्ज़ाम में या परीक्षा से संबंधित कोई भी जिसमें आप सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप इन तीनों में से किसी भी मंत्र का उच्चारण अवश्य ही करा करें। नित्य प्रति डेली करना चाहिए एक माला का जाप। अगर बच्चे नहीं करते, अगर अभिभावक भी, माता पिता भी श्रद्धा भाव से इस मंत्र का उच्चारण करते हैं और भगवान शंकर को थोड़ा सा शहद का भोग लगाकर और अपने बच्चे को उसको मतलब खाने के लिए देते हैं, तो निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। बहुत ही ये सरल, बहुत ही कारगर। अगर आपके पास तुलसी है, तुलसी का मतलब पौधा है, तो आप ढाई पत्ते तुलसी के भी अवश्य खिलाइए, इससे स्मरण शक्ति बढ़ती है। नहीं तो आप शहद, अगर आप भगवान शंकर का मंत्र का उच्चारण कर रहे हैं तो शहद का उनको भोग लगाइए। उसके बाद अपने जो भी आपका बच्चा मतलब तैयारी कर रहा है एग्ज़ाम के लिए, चाहे वो जॉब के लिए कर रहा है, चाहे पढ़ाई से संबंधित कोई भी कर रहा है, तो उसको खिला दीजिए एक चम्मच बस, ज़्यादा नहीं। और दोस्तों अगर आप जब भी एग्ज़ाम देने जाते हैं, कोई भी मतलब जॉब के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, इंटरव्यू के लिए जाते हैं, तो देखिए सबसे पहले हमेशा घर से बाहर निकलते तो आपको पता है दही और शक्कर तो खाना ही चाहिए। उसके अलावा दोस्तों हमेशा आप जब भी घर से बाहर निकालते हैं ना पैर, तो या तो दो काली मिर्च के दाने अपने या एक काली मिर्च का दाना अपने मुंह में अवश्य रखकर निकलना चाहिए। और हमेशा अपना जो राइट, जो सीधा पैर होता है उसको बाहर निकालना चाहिए। देखिए बहुत से लोग कहते हैं सीधा पैर निकालने से क्या होता है, ये तो छोटी सी मामूली सी बात है। देखिए जो भी कार्य अगर आप सीधा करते हैं ना, सीधा सीधा, तो सीधा सीधा ही होता है, अगर उल्टा करेंगे तो फिर उल्टा ही होगा। तो ये ऐसी सोच मत रखिए कि हमेशा इन चीज़ों का जो हमारे शास्त्रों में बताया गया है तो गलत तो बताया नहीं होगा, तो इसलिए आप हमेशा सीधा पैर निकालिए, उसके बाद बाहर निकलिए। और दोस्तों जब भी आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, अगर आप उस दिन मतलब गीता के दसवें और ग्यारहवें अध्याय का पाठ करके जाते हैं ना, तो आपने जो भी तैयारी करी है आपको उसमें हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप मतलब बजरंग बाण का पाठ कर लेते हैं ना, एग्ज़ाम जा एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आप बजरंग बाण का पाठ करके जाइए या फिर गीता के दसवें और या ग्यारहवें अध्याय का पाठ करके जाइए, देखना आपको हंड्रेड परसेंट सफलता मिलेगी। ये मैंने आपको मतलब एग्ज़ाम से, विद्या से संबंधित टॉप उपाय बताए, टॉप मंत्र बताए। इसके अलावा कोई और आपके पास मतलब इससे अच्छा मंत्र कोई नहीं बता सकता, इससे अच्छा उपाय आपको कोई नहीं बता सकता। ये बहुत ही कारगर उपाय है, ये आप ज़रूर करिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर अवश्य करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।